हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप merchant navy Join करना चाहते हैं क्लास 10th के बाद, तो उसके लिए कौन-कौन से तरीके हैं, किस-किस तरीके से आप शिप पर ज्वाइन कर सकते हैं, कौन-कौन से कोर्स होते हैं और वो कोर्सेज़ कितने दिन के होते हैं, क्या सर्टिफिकेट बनाने पड़ते हैं, वो सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो अगर आपने अपना क्लास 10th complete कर ली है, आपने क्लास 10th सिर्फ पास कर ली है, उसमें कोई परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं है कि मिनिमम इतना परसेंटेज चाहिए, 10th class अगर आपने पास किया है तो आप merchant navy में एज अ sailor Join कर सकते हैं। Merchant navy में दो रैंक होते हैं, एक होती है ऑफिसर और एक होता है sailor. तो जो ऑफिसर है उसके लिए मैं आपको दूसरे वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो में आपको क्लास 10th के बाद एज अ sailor आप कैसे Join कर सकते हैं वो मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। तो एज अ sailor आप मर्चेंट शिप पर तीन जो डिपार्टमेंट हैं उनमें Join कर सकते हैं। जो पहला डिपार्टमेंट है उसे बोलते हैं कैटरिंग। कैटरिंग का मतलब है कि आप एज अ स्टीवर्ड और एज अ कुक शिप पर Join करते हैं। तो इसके लिए क्या होता है कि इसके लिए भी 6 महीने का कैटरिंग का एक कोर्स होता है। उस कोर्स को करने के बाद आपको जो ये डॉक्यूमेंट्स हैं मैं इनके बारे में आपको बताऊंगा, ये बनवाने होते हैं, उसके बाद आप शिप पे जा सकते हैं। दूसरा जो कोर्स होता है उसे बोलते हैं GP Rating. तो GP Rating क्या है कि शिप पर जो भी कार्गो, जो मर्चेंट शिप है उसमें जो भी सामान हम उसमें लाद रहे हैं या फिर सामान उतार रहे हैं, तो जो भी सामान लोड कर रहे हैं, अनलोड कर रहे हैं, उसमें वो लोग इन्वॉल्व होते हैं। जो टैंक होते हैं जिनमें सामान डालते हैं, उनका, उनकी साफ़ सफाई, उनको मेंटेन रखना, वो उनका काम होता है। तो GP Rating का आप कोर्स कर सकते हैं 10th class के बाद। उसका जो टोटल है पीरियड वो भी 6 महीने है। इसके अलावा आप Engine Rating का कोर्स कर सकते हैं और जो इंजन रूम होता है जहाँ सारी मशीनरी चलती है, जितनी भी जहाज़ को चलाने में मशीनरी लगती है वो सारी मशीनें वहाँ होती हैं, तो उसका काम उन्हें करना पड़ता है, उनका रख रखाव, उनका मेंटेनेंस और उनका ऑपरेशन उन्हें करना पड़ता है। तो आप चाहें तो आप Engine Rating का कोर्स करके इंजन डिपार्टमेंट में Join कर सकते हैं। तो टोटल 10th class करने के बाद तीनों डिपार्टमेंट में आपके पास चॉइस है, आप किसी में भी Join कर सकते हैं, या तो एज अ कुक और स्टीवर्ड कैटरिंग का कोर्स करने के बाद, या फिर GP Rating का कोर्स करने के बाद आप जो उनका डेक डिपार्टमेंट है उसमें Join कर सकते हैं, या फिर Engine Rating का कोर्स करने के बाद आप इंजन डिपार्टमेंट में Join कर सकते हैं। तीनों ही कोर्स का ड्यूरेशन है 6 महीना। तो ये इनका टोटल तीनों कोर्सेज का ड्यूरेशन है और इनकी फ़ीस जो है वो 2 से 3 लाख रुपए लगभग हर इंस्टीट्यूट लेता है, 2-3 लाख रुपए ले लेते हैं ये लोग। लेकिन मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात ये बताना चाहता हूँ कि ये कोर्सेज आपको इन डिपार्टमेंट के बारे में पढ़ाते हैं, लेकिन ये कोर्सेज करना ज़रूरी नहीं है। अगर आपने ये 6 महीने का कोर्स नहीं किया है फिर भी आप जहाज़ पे जा सकते हैं, क्योंकि ये सरकारी नियम के हिसाब से रिक्वायरमेंट नहीं है कि आपको 6 महीने का कोर्स करना है।
सरकारी जो नियम कानून है उनके हिसाब से क्या रिक्वायरमेंट है कि आपके पास ये सर्टिफिकेट होने चाहिए और इन सर्टिफिकेट्स के लिए इन कोर्सेज का करना ज़रूरी नहीं है। आप अगर ये कोर्स करते हैं तो आपका बस प्लेसमेंट होने का चांस ठीक रहता है और आपको शिप पर जाने से पहले कुछ जानकारी मिल जाती है शिप के बारे में। तो कौन-कौन से कोर्सेज हैं या सर्टिफिकेट हैं जो आपके पास होने चाहिए शिप पर जाने के लिए? तो वो है कि अगर आप इंडियन नेशनल हैं, इंडियन हैं तो आपके पास एक इंडोस नंबर होगा। एंडोस नंबर का मतलब होता है कि आपको एक नंबर दे दिया जाता है कि इस आदमी का ये एक पर्टिकुलर नंबर है। तो हर आदमी का एक पर्टिकुलर नंबर होता है कि इस आदमी का इस नाम का ये नंबर है जो शिप पर काम करता है। तो अगर आप शिप पे काम करना चाहते हैं तो आपको ये एंडोस नंबर लेना पड़ेगा। इसके लिए सिर्फ मामूली फीस लगती है, वो आप फीस के लिए देंगे तो आप एंडोस नंबर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद है कुछ STCW courses होते हैं। ये कोर्सेज क्या होते हैं कि जो भी मर्चेंट शिप है उस पर जाने से पहले आपको कुछ तीन तीन चार चार और पाँच पाँच दिन के ये पाँच कोर्स होते हैं। टोटल मिला के ये बीस दिन का के का कोर्स होता है, जिसके बाद आपको पाँच सर्टिफिकेट मिल जाते हैं। ये सर्टिफिकेट होते हैं जिसमें आप फर्स्ट एड को लेकर कुछ दिन सीखते हैं, जिसमें आप फायर फाइटिंग को लेकर सीखते हैं, जिसमें आप बोट का ऑपरेशन सीखते हैं अपने खुद के सर्वाइवल के लिए। तो ये जो सेफ्टी से रिलेटेड सारे के सारे कोर्स होते हैं कि आप शिप पर जाएंगे तो किसी तरह की कोई इमरजेंसी आती है तो उस सिचुएशन में कैसे आपको खुद को बचाना है और बाकी कैसे उसमें रिएक्ट करना है। तो ये STCW courses हैं, ये टोटल इनका टाइम पीरियड होता है बीस दिन और इनका खर्चा भी लगभग बीस हज़ार के आसपास होता है। तो ये बीस हज़ार के पाँच कोर्सेज बीस दिन के, ये एक रिक्वायरमेंट है जो आपके पास होनी ही चाहिए मर्चेंट शिप पर जाने के लिए। तीसरा है CDC। CDC क्या है कि एक तरह का हमारा लाइसेंस होता है, जो शिप पर काम करते हैं उन लोगों का लाइसेंस होता है CDC। ये CDC आपके पास होना चाहिए। तो अगर आप एक बार ये कोर्स कर लेते हैं और एंडोस नंबर ले लेते हैं, उसके बाद आप CDC के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए भी जस्ट जो गवर्नमेंट की फ़ीस है वो लगती है। सारा का सारा ऑनलाइन एप्लीकेशन है, आप ये ऑनलाइन कर सकते हैं, ये भी ऑनलाइन होता है। ऑनलाइन अप्लाई कीजिए, CDC आपके घर पे आ जाएगा एक महीने के अंदर। उसके बाद आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए, आप पासपोर्ट बनवा लीजिए अगर आप मर्चेंट शिप में काम करना चाहते हैं, जो विदेशों में जाती है, फॉरेन गोइंग है उसके लिए भी और इंडियन गोइंग के लिए भी पासपोर्ट मांगा जाता है। उसके बाद एक SID बनने लगा है आजकल, जिसका मतलब है ID, seaman ID। तो आपका एक ID कार्ड बन जाता है जिससे पता लगता है कि आप सीमैन हैं। तो ये जो कुछ डॉक्यूमेंट हैं, ये डॉक्यूमेंट आप अगर चाहें तो बनवा के डायरेक्ट जहाज़ पे जा सकते हैं, आपको कोर्स करने की ज़रूरत नहीं है। 10th क्लास अगर आपने की है तो आप इन तीनों डिपार्टमेंट में से किसी में भी ये डॉक्यूमेंट्स बनवाने के बाद ज्वाइन कर सकते हैं। पर होता क्या है कि जो शिपिंग कंपनीज हैं, नए लोग हैं, उन्हें 10th के बाद डायरेक्ट आप ये डॉक्यूमेंट्स बनवाएंगे तो लेती नहीं है, वो मांगती हैं कि आपने कोर्स किया है कि नहीं किया है। तो ये जो कोर्सेज हैं मैंने आपको इनके बारे में जानकारी दे दी कि आप ये कोर्सेज करें और फिर ज्वाइन करें। इसके बाद ट्वेल्थ के बाद आप कैसे ऑफिसर रैंक में ज्वाइन कर सकते हैं, इसके बाद में इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूँ कि आपको ऑफिसर रैंक में ज्वाइन करने के बाद ट्वेल्थ के बाद या तो आप बीटेक करें या फिर आप बीएससी करें।
तो बीएससी नॉटिकल साइंस करेंगे तो जो डेक डिपार्टमेंट है इसमें आप ऑफिसर लग जाएंगे, और बीटेक करेंगे तो जो इंजन डिपार्टमेंट है उसमें आप ऑफिसर लग जाएंगे। कैटरिंग में कोई ऑफिसर नहीं होता है। तो ये है एज ऑफिसर ज्वाइन करने का तरीका और एज अ sailor ज्वाइन करने का तरीका। आपके लिए जो भी सूटेबल हो, जिसमें भी आप ज्वाइन करना चाहते हो उसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.